NEET के एग्ज़ाम को पोस्टपोन करने से सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया है। National eligibility cum entrance test यानी कि NEET का 2021 का एग्जामिनेशन सितंबर 12 को होने वाला है। लेकिन कई सारे बच्चों की ये परेशानी थी कि सीबीएसई के क्लास ट्वेल्थ के एग्जामिनेशंस भी उसी टाइम पर हैं, उसी हफ़्ते में है जिस हफ़्ते में NEET का एग्ज़ाम है। इसको लेकर कुछ बच्चे सुप्रीम कोर्ट पहुँचे जिनका ये कहना था कि सीबीएसई के क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम, बायोलॉजी का एग्ज़ाम सितंबर सिक्स को है, फिजिक्स का एग्ज़ाम सितंबर नाइन को है। दो मेजर साइंस के पेपर उसी हफ़्ते में है जिस हफ़्ते में NEET का एग्ज़ाम है। एडवोकेट सुमंत नुकुला ये जो पिटिशनर्स हैं उन्हें रिप्रेजेंट कर रही थी सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन इस मामले को जस्टिस ए एम खानवलकर और जस्टिस ऋषिकेश रॉय ने सुना और साथ ही में ये कहा कि केवल कुछ स्टूडेंट्स की कन्वीनियंस के लिए NEET को पोस्टपोन नहीं किया जा सकता। जो बच्चे हैं उन्हें डिसाइड करना होगा कि वो किस तरीके से एग्ज़ाम में अपेयर होंगे और उन्होंने कहा कि केवल कुछ ही बच्चों के कन्वीनियंस के लिए जिन्हें मल्टीपल एग्जाम्स में अपेयर होना है, हम NEET को पोस्टपोन नहीं कर सकते। साथ ही में ये कहा गया कोर्ट द्वारा कि अगर बच्चों को मल्टीपल एग्जाम्स में अपेयर होना है तो उन्हें ये चॉइस करनी होगी कि वो किस एग्ज़ाम में बैठेंगे। हमें ले डाउन करना होगा कि जुडिशियल इंटरवेंशन किस मामले में कितनी हो सकती है। स्टूडेंट्स को अपने रातों की नींद जो है वो गवा कर पढ़ाई पर ध्यान देना होगा और हम एज अ कोर्ट इस मामले में इतना इंटरवीन नहीं कर सकते कि अगर बच्चों के एग्ज़ाम सेम ही दिन पर हैं तो हम उस एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर सकें। तो प्ली का प्ली जो फ़ाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट में वो ये चाहती थी कि जो पब्लिक नोटिस था जिसमें NEET के डेट को स्केड्यूल किया गया था सितंबर 12 के लिए, उससे आ, उसे खारिज किया जाए, उसे नोटिस को ख़त्म किया जाए और NEET को पोस्टपोन किया जाए। लेकिन इस तरीके की डायरेक्शंस पास करने से सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया है और इस प्ली को डिसमिस कर दिया है। कई सारे बच्चों ने जम्मू कश्मीर में भी जो पढ़ रहे हैं उन्होंने thestraightline को भी कांटेक्ट करने की कोशिश की और कहा कि इस मामले में आ, कोई खबर की जाए कि सीबीएसई के एग्ज़ाम जिस हफ्ते में है उसी हफ्ते में NEET का भी एग्ज़ाम है। हालांकि NEET का एग्ज़ाम जो है सितंबर 12 को है, जो दिन शायद से संडे है। तो उस दिन उनका ये कहना था कि ऑलरेडी जब बच्चे दो मेजर साइंस के एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे तो वो किस तरीके से कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्योंकि NEET है तो उसकी तैयारी भी साथ में कर पाएंगे। लेकिन इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन करने से मना कर दिया है और सुप्रीम कोर्ट का साफ तौर पर यही कहना है कि जिन बच्चों को मल्टीपल एग्जाम्स में अपेयर होना है ये उन्हें सोचना है कि वो तैयारी किस तरीके से करेंगे। केवल कुछ बच्चों की कन्वीनियंस के लिए, वो बच्चे जो सीबीएसई स्कूल्स में पढ़ रहे हैं जिनके साइंस के एग्जाम्स हैं, उन बच्चों की कन्वीनियंस के लिए NEET को जो एक नेशनल लेवल का एग्जाम है उसे पोस्टपोन नहीं किया जा सकता। इस एग्जाम की अगर बात करें तो काफ़ी बच्चे प्रिपेयर करते हैं, पूरा पूरा साल प्रिपेयर करते हैं, उसके बाद जाकर NEET में अपेयर होते हैं। और NEET के एग्ज़ाम में पिछले साल भी देखने को मिला। कोविड सिचुएशन की वजह से बहुत सारे लोगों ने कहा कि एग्ज़ाम्स नहीं हो, ये एग्ज़ाम नहीं होना चाहिए, एग्ज़ाम पोस्टपोन भी कुछ बार हुआ, लेकिन जहाँ तक बात है इस एग्ज़ाम के पोस्टपोन होने का कोविड सिचुएशन में वो एक एक्सेप्शन थी, लेकिन अब केवल इस वजह से कि कुछ एग्ज़ाम्स उसी हफ़्ते में है, ना कि सेम डेट पर, बल्कि उसी हफ़्ते में है जिस हफ़्ते में NEET का एग्ज़ाम होना है, इस बेसिस पर एग्ज़ाम को रिस्केड्यूल किया जाए या एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जाए, ये करने से सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया है। इससे ये भी समझ में आता है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जब कह दिया कि हम ले डाउन कर रहे हैं एक्सटेंट जुडिशियल इंटरवेंशन की, यानी कि किन मामलों में कोर्ट इंटरवीन करेगा और किस हद तक इंटरवीन करेगा, ये साफ तौर पे दिखाता है कि सुप्रीम कोर्ट भी ये मानता है कि कुछ इंस्टेंसेस ऐसे होते हैं, कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट का इंटरवीन करना बनता नहीं है। अगर इंटरवीन करना बनता नहीं है तो इसी को ध्यान में रखते हुए इस पिटिशन को डिसमिस कर दिया गया। अब वो सभी बच्चे जो प्रिपेयर कर रहे हैं NEET के एग्जामिनेशन के लिए, आपको हमारी तरफ से ऑल the best, लेकिन आ, आप ही को डिसाइड करना है कि आप कितनी मेहनत वो सीबीएसई के एग्जाम के लिए करेंगे और कितनी मेहनत NEET के ट्वेंटी ट्वेंटी वन के एग्जाम के लिए करेंगे, क्योंकि पोस्टपोन तो अभी एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है, ये सुप्रीम कोर्ट कह रहा है।